नमस्कार। assam मुस्लिम विवाह तलाक पंजीकरण यानी मैरिज एंड divorceregistration कानून निरस्त। assam का पहले से यह तुष्टीकरण के लिए कांग्रेस ने जो इतने सालों से एक घटिया सिस्टम बना के रखा था, यह मुस्लिम विवाह तलाक पंजीकरण कानून निरस्त। इसका हिंदुओं और मुसलमानों पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये देखेंगे। लेकिन assam के मुख्यमंत्री himantabiswasarma ने कहा यह बाल विवाह रोकने के लिए, चाइल्ड मैरिज रोकने के लिए कारगर होगा। और जयंत मल्ला बरुआ, ये भी मंत्री हैं, ये टूरिज्म मंत्री हैं, इन्होंने कहा कि UCC लक्ष्य की ओर पहला कदम, यानी इसी से ये एक पहला कदम है यूनिफॉर्म सिविल कोड की तरफ। तो देखते हैं पहले इस नियम में क्या था और इस नियम को निरस्त करने के बाद क्या होगा, इसका फर्क समझते हैं। पहले और बाद में। पहले मुस्लिम विवाह और तलाक का पंजीकरण स्वैच्छिक था, वॉलंटरी था, कंपलसरी नहीं था, कानूनी मैंडेटरी नहीं था। जिसका इच्छा कर लिया, जिसका इच्छा नहीं किया। लेकिन अब सभी विवाहों और तलाकों का पंजीकरण अनिवार्य होगा। ये कोई मर्जी पर डिपेंड नहीं करेगा, सबको यह विवाह और तलाक पंजीकरण करना होगा। पहले क्या था, इसमें विवाह पंजीकरण की अनुमति देने वाला प्रावधान शामिल थे। भले दूल्हा और दुल्हन 18 और 21 की कानूनी न्यूनतम आयु तक अगर नहीं भी पहुंचे हों, कोई 15 साल कोई 12 साल, सबका ये शादी हो जाता था और पंजीकरण अनुमति दे दिया जाता था। यानी बाल विवाह रैंडम चलता था, कभी 10 साल 12 साल सब लड़कियों की शादी हो जाती थी और लड़के भी 21 साल के पहले 15 साल 16 साल में शादी कर लेते थे, क्योंकि वह पंजीकरण अनुमति देने वाला प्रावधान शामिल थे। अब क्या है, दुल्हनों और दूल्हों के लिए, सॉरी ये दोनों दुल्हन हो गया, ये दुल्हनों और दूल्हों होगा के लिए कानूनी न्यूनतम आयु 18 और 21, दुल्हनों के लिए 18 और दूल्हों के लिए, यह गलती हो गया, दूल्हों के लिए 21। अब सख्ती से लागू किया जाएगा, कोई अंडर एज मैरिज नहीं होगा। अब बाल विवाह रोका जा सकेगा, 18 साल से कम लड़की या 21 साल से कम लड़के का विवाह पंजीकरण नहीं होगा।
पहले क्या था, विवाह और तलाक का पंजीकरण अनिवार्य नहीं था। यह पंजीकरण मशीनरी संपूर्ण रूप से अनौपचारिक था। ये आ, मुस्लिम के कुछ रजिस्ट्रार चला रहे थे, कुछ मौलाना चला रहे थे। अब क्या होगा, विवाह और तलाक का पंजीकरण अनिवार्य है, कंपलसरी है, अपनी मर्जी से नहीं करना ही पड़ेगा। हर विवाह हर तलाक का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और यह मशीनरी सरकार द्वारा नियंत्रित है, मस्जिद द्वारा नहीं। कोई दाढ़ी वाला मौलाना नहीं नियंत्रित करेगा, कोई मुस्लिम रजिस्ट्रार नहीं करेगा, यह सिर्फ करेगा गवर्नमेंट या सरकार द्वारा नियंत्रित होगा। पहले क्या था, न्यूनतम विवाह आयु नियम को लागू करने के लिए कोई प्रभावी निगरानी नहीं थी, क्योंकि रजिस्ट्रेशन तो दूसरा कोई करता था और रजिस्ट्रेशन कंपलसरी भी नहीं था। रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है और कहीं मस्जिद में मौलाना को देकर शादी कर लिया और बाद में चला गया रजिस्ट्रेशन के लिए और देना पड़ता था उसको रजिस्ट्रेशन। लेकिन अब न्यूनतम विवाह आयु यानी 18 और 21 नियम की निगरानी के लिए पूर्ण सरकारी अधिकार, गवर्नमेंट पूरी तरह से उसको निगरानी करेगी कि 18 और 21 से आ, कम उम्र के कोई शादी न कर सके, यानी बाल विवाह रोका जा सके। पंजीकरण करने वाले जो 94 मुस्लिम विवाह रजिस्ट्रार थे, ये कोई क्वालिफाइड नहीं थे, वही मस्जिद में मौलाना थे। ये 94 मुस्लिम विवाह रजिस्ट्रार ये पंजीकरण करते थे और सरकार उनके रिकॉर्ड के आधार पर प्रमाण पत्र प्रदान करते थे। पहले रजिस्ट्रेशन कंपलसरी नहीं था, करते थे ये 94 मुस्लिम विवाह रजिस्ट्रार, और 15 साल हो 12 साल हो, एक बार उसने कर लिया तो गवर्नमेंट को प्रमाण पत्र देना ही पड़ता था। अब क्या होगा, पंजीकरण जिला आयुक्तों और जिला रजिस्ट्रारों के द्वारा किया जाएगा, या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर्स करेंगे, उसी के आधार पर अब प्रमाण पत्र प्रदान किया जाएगा। यानी पूरा गवर्नमेंट का कंट्रोल आ गया। अब कोई मौलाना आ, ये मस्जिद से 10-12 साल के लड़की या लड़के को विवाह न कर सकेगा और न ही उसके रिकॉर्ड पर प्रमाण पत्र गवर्नमेंट प्रदान करेगा। यह सिर्फ पूरा सरकारी तंत्र होगा, पूरा गवर्नमेंट कंट्रोल होगा। यह सिर्फ डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर और डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार करेंगे इसका पंजीकरण, और सिर्फ उन्हीं के रिकॉर्ड पर, मस्जिद के रिकॉर्ड पर नहीं, कोई मस्जिद के रिकॉर्ड पर कुछ नहीं होगा। सिर्फ ये जो पंजीकरण करते हैं गवर्नमेंट, उसी के आधार पर अब प्रमाण पत्र दिया जाएगा।
लेकिन कुछ और भी है, किसी भी व्यक्ति की मर्जी से विवाह या तलाक का कोई पंजीकरण नहीं। भाई मन में आया विवाह कर लिया, मन में आया तलाक दे दिया, इस तरह का ये जो मनमौजी है ये नहीं चलेगा। विवाह और तलाक पंजीकरण पूर्ण सरकारी नियंत्रण, कोई मस्जिद वाला नहीं, कोई मौलाना नहीं, सिर्फ सरकारी नियंत्रण में रहेगा। सभी विवाहों और तलाकों का पंजीकरण अनिवार्य होगा। यह नहीं कि मर्जी हुआ रजिस्ट्रेशन किया, मर्जी नहीं हुआ नहीं किया, बाद में कर लिया कि कोई किया ही नहीं। या हर मैरिज हर डिवोर्स का रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, करना ही पड़ेगा। बाल विवाह के विरुद्ध प्रभावी निगरानी, जो पहले गवर्नमेंट के कंट्रोल में नहीं था, अब बाल विवाह पूरी तरह से नियंत्रण करेगा, यानी उसको रोक सकेंगे। मनमौजी तलाक के विरुद्ध प्रभावी निगरानी, कोई भी कह दिया तलाक तलाक हो गया, कोई मौलाना बोल दिया भाई तलाक दे दो तलाक हो गया, ऐसे नहीं होगा। कोई मस्जिद या मौलाना के कहने से नहीं होगा, किसी के कहने से तलाक नहीं होगा, यह पूरी जैसे कानूनी प्रक्रिया है वही होगा। तो तलाक के विरुद्ध प्रभावशाली निगरानी। हर मुस्लिम नागरिक को सुरक्षा, यह नहीं कि मुस्लिम को जो एक्सप्लॉइट किया जाता था, हर मुस्लिम नागरिक को सुरक्षा मिलेगा और मुस्लिम लड़कियों को मौलानाओं के अत्याचारों से आज़ादी मिलेगी। तो यह एक्चुअली सबसे ज़्यादा अगर किसी को लाभ होता है तो यह मुस्लिम समुदाय को लाभ होता है। जो 94 मुस्लिम विवाह रजिस्ट्रार है, अब उनका क्या होगा भाई? नौकरी तो चली गई, अब तो नौकरी चली गई उनकी, क्योंकि वो तो मैरिज रजिस्टर नहीं करेंगे तो करेंगे क्या? तो उनको जिला आयुक्त या जिला रजिस्ट्रार करेंगे और उनके रिकॉर्ड भी उनके पास चला जाएगा। तो सरकार अधिनियम निरस्त होने के बाद अब ये जो बेरोजगार हो गए हैं उनको पुनर्वास यानी रिहैबिलिटेशन के लिए एक एक व्यक्ति को 2 लाख का कॉम्पनसेशन दिया जाएगा। जो पहले मुस्लिम रजिस्ट्रार थे उनको 2 लाख का मुआवजा, 2 लाख का कॉम्पनसेशन दिया जाएगा कि आप कोई अच्छा काम करें। तो यही है सबका विश्वास, सबका साथ, सबका विकास और सबका प्रयास। क्योंकि ये जो नियम कानून है यह खासकर मुस्लिम को लाभ पहुंचाने के लिए हैं। कोई हैदराबादी भाईजान के मनमौजी से नहीं चलता है। यहाँ देश का कानून आपके लिए है और हर नागरिक मुस्लिम नागरिक के लिए भी भलाई का काम करता है, तो उनकी सुरक्षा के लिए यह किया गया है। और यह यूनिफॉर्म सिविल कोड यह भी मुस्लिम की भलाई के लिए लाया जा रहा है, हर व्यक्ति की भलाई के लिए लाया जा रहा है। तो सबका साथ, सबका विश्वास और सबका विकास।
himantabiswasarma की जय। और हम फिर आएंगे ऐसे और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।